नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में दोस्तो सारदूल ठाकूर हुएं दूसरे टेस्ट मैच से बाहर टीम इंडिया में होने वाला है बड़ा बदलाओ जानेंगे कैसी हो सकती है भारत की प्लेइंग लेवन दोस्तो भारत और इंगलेंड के वीच दूसरे टेस्ट मैच की सुरुवात 12 अगस्तियानी गुरूवार यानी आज से ही हो रही है लौड के मैदान में होने वाले इस मुकाबले में दोनों ही टीमे अपना सर्वोस्रेश्ट परदर्शन करके सीरिज की पहली जीत दर्श करना चाहेंगी हाला कि दोनों ही टीमें अपने-अपने खिलाडियों की चोट से परिसान हैं, भारत के ओल राउंडर और पहले टेस्ट का हिसा रहे, सारदुल ठाकूर चोटिल होकर दूसरे टेस्ट से बाहर हो गए हैं, वहीं इंगलेंड के तेज के इंदवाल इस्ट्वर्ड ब्रॉड भी चोटिल हैं और उनके खेलने पर भी अनिश्चित्ता बनी हुई है, ऐसे में सीरिश के दूसरे मुकाबले में दोनों टीमों की प्लेंग लेवन में बदलाव संभव है, फिलाल जानते हैं कि भारत की संभावित एक आदस क्या होने वाली है, दोस्तों केयल राहूल ने पहल चोटिल होने की वज़े से अनभवी खिलाडियों पर रहेगी, कप्तान विराट कोली चेते सर्पुजारा के साथ अजिंक्या रहाने पर टीम को मजबूती दिने और मध्यकरम को समालने की पूरी जिमिदारी होगी, बात करें अगर विकट की परकी तो जीहां विकट की पी नहीं मिलें, वहीं सारदुल ठाकूर के चोटिल होने की वज़े से वो इस मैच से बाहर हो चुके हैं, बात करें अगर गेंदबाजों की तो पहले टेस्ट मैच से बाहर रहने वाले अनभवी इस्टार तेज गेंदबाज इसान सर्मा को सारदूल की जगे मौका मिल सकता है उनके अलावा मौम्मद समी और जस्परीद बुम्रा का खेलना भी तय है, बुम्रा ने मैच में 9 विकट चटका कर अपने आलोजकों को करारा जवाब दिया है, तो अगर एक बार फिर से हम पूरी प्लेइंग लाउन की बात कर लें तो देखिए रोहिस सर्मा, केल, रहुल विराट को ली, चितेसर पुजारा, अजिंके रहने, रिसा पंत, इसान सर्मा, रविंद जड़या, मौम्मद समी, मौम्मद सिराज और जस्परीद बुम्रा, ये आपको प्लेइंग लाउन आज की मैच में देखने को मिलने वाली है, तो यही था वीडियो में वीडियो को सब्सक्राइब करना, धन्यवाद